आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई हुई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये वाला जो वीडियो है, इसका जो टॉपिक है वो है गलत Pranayama Ka Prabhav Maya Se Bandhan। बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये और इसको पूरा वीडियो अंत तक देखिएगा। इसमें बहुत सारी आपको ऐसी चीज़ें समझ में आएंगी जो कि Sadhana करने वालों को अवश्य पता होनी चाहिए। नहीं तो क्या होता है, गलती होने की बहुत संभावना रहती है और उस गलती की वजह से क्या होता है, आगे बढ़ने के बजाय पीछे व्यक्ति खिसकने लगता है। यानी कि अभी आगे मैं आपको और पॉइंट्स को एक्सप्लेन करूँगा। तो ये ध्यान रखिएगा, ये चैनल के प्रत्येक वीडियो जो भी बन रहे हैं साध-, साधकों के दृष्टिकोण के हिसाब से बन रहे हैं कि साध-, Sadhana करने से पहले, Sadhana के बीच में और Sadhana के बाद में भी उनको क्या आवश्यकताएं होती हैं और क्या उनको इन्फॉर्मेशन उनके पास रहनी चाहिए जिससे कि वो Sadhana में आगे बढ़ें। तो ये बात ध्यान रखने की है कि जो साधनाएं होती हैं उन साधनाओं में अगर गलती थोड़ी सी भी हो जाए तो Sadhana में आगे कभी भी नहीं बढ़ा जा सकता। उल्टा हो सकता है कि उसका कुछ दुष्प्रभाव इस प्रकार का हो कि वो Sadhana के आगे बढ़ने के बजाय नीचे गिरे। तो मैं आपको इस टॉपिक पे आ रहा हूँ, गलत Pranayama Ka Prabhav Maya Se Bandhan। तो Pranayama के लिए ये जो है, एक तो ये समझना है कि जो पतंजलि का जो अष्टांग योग है, एट फोल्ड पाथ जिसको कहते हैं, उसमें है जो स्टेजेस हैं, आठ, आठ जो उसके जो स्टेप्स हैं उसमें है, पहला है यम, और जो होता है वो उसका मतलब होता है कि जो, जो अपने विचार, कार्य और शब्द, इनके प्यूरिफिकेशन के लिए होता है, शुद्धिकरण के लिए होता है। उसमें दस जो होते हैं यम होते हैं। यम के मतलब जो कार्य करने होते हैं, यम के अंतर्गत कि सत्य बोलना, अहिंसा, ईमानदारी, करुणा, ब्रह्मचर्य, शरीर की सफाई और नियंत्रित खाना पीना और स्ट्रेट फॉरवर्डनेस, यानी कि सीधा सीधा आपको अपने विचारों को रखने की आदत होनी चाहिए। ये सब समझ लीजिए इसके अंदर है। फिर दूसरा स्टेप जो होता है पतंजलि अष्टांग योग में वो होता है दस नियम का पालन करना पड़ता है। और वो होता है जो आध्यात्मिक एटीट्यूड होता है, आध्यात्मिक एक विज़न होता है, विचार होता है, उसके विकास के लिए होता है। उसमें होता है कि ईश्वर में विश्वास होना चाहिए, भगवान की पूजा करने वाला होना चाहिए, चैरिटी होनी चाहिए, यानी दान करने वाला होना चाहिए, तपस्या करने वाला होना चाहिए, विनम्र होना चाहिए और जो शास्त्रों का अध्ययन करने वाला होना चाहिए, प्रार्थना करने वाला होना चाहिए और जो धार्मिक जो प्रैक्टिसेस हैं उनको करने वाला होना चाहिए और निष्पक्ष उसका दिमाग होना चाहिए। तो पहला मैंने बताया था दस यम, ये पहला स्टेप है। दूसरा है दस नियम। तीसरा स्टेप आया जो पतंजलि योग में, वो है आसन। उससे क्या होता है कि आसन से माइंड जो होता है वो एक स्टीडी हो जाता है, एक शांत होने लगता है और एक उसे फोकस आने लगता है, जो कि मेडिटेशन में, ध्यान में हेल्प करता है। इसके और भी लाभ हैं, कई बीमारियां भी इससे वो दूर होती हैं इससे। तो ये तीसरा हुआ आसन। चौथा हुआ प्राणायाम। प्राणायाम का जो मतलब होता है वो होता है कि आपको अपने जो प्राण है उनको कंट्रोल करना है। क्यों होता है कि प्राण जो होते हैं वो मन का वाहक होता है और प्राण को कंट्रोल करने से मन को भी कंट्रोल में लाया जाता है। इससे क्या होता है, प्राणायाम से जो नाड़ियाँ इत्यादि होती हैं उनकी भी सफाई होती है, मेडिटेशन में हेल्प करता है। और इसका अल्टीमेट एम क्या है इन सारे अष्टांग योगों का, कि समाधि तक जाएं। तो अगर प्राणायाम जो है उसके जो पहले के जो तीन स्टेप्स हुए कि दस यम का पालन करना, दस नियमों का पालन करना, आसन करना, तो क्या होगा, ये जो है अगर ये ठीक से हो रहे हैं तो प्राणायाम में जो होगा उसमें सफलता मिलेगी, नहीं तो प्राणायाम में सफलता नहीं मिलेगी। अगर यम और नियम जो ठीक से नहीं हो रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि वो जो है संसार से और व्यक्ति बंध जाएगा। इसके लिए अगर आपको डिटेल में और समझना हो तो आप जो है एक मेरा वीडियो है उसको देखिएगा, संसार की रचना। उसमें मैंने बताया है कि संसार रचना जब हुई, देव माँ ने करी, तो एक शुद्ध सृष्टि बनाई, एक अशुद्ध सृष्टि बनाई, और उसमें हम लोग अशुद्ध सृष्टि में रह रहे हैं। अनंत ब्रह्मांड है वहाँ पे, उसमें एक ब्रह्मांड में हमारा पृथ्वी लोक है। पूरी सृष्टि को चलाने के लिए लॉ ऑफ Karma बनाया गया, कर्म फल का सिद्धांत।
और तीन तरीके के पाश बनाए गए, जिसमें कि एक कर्म है, दूसरा है माया और तीसरा है ईगो, अहंकार। ईगो को तो अंत में काटा जाता है, वो खुद स्वयं भगवान काटते हैं, लेकिन माया और कर्म इनके जो पाश होते हैं उनको व्यक्ति को अपनी साधनाओं के द्वारा काटना होता है। तो अगर ये पाश नहीं कटेंगे तो क्या होगा कि वो बंधन में हमेशा व्यक्ति पड़ा रहेगा। तो अगर क्या है कि जो लॉ ऑफ Karma, यानी कि उसी का ये सिद्धांत जो आप देख रहे हैं पतंजलि अष्टांग योग में, पहले यम और नियम ये वही है। सत्य सदाचार, अच्छे काम करना, पूजा पाठ भी करना, ये सारी चीज़ें इसके अंदर में हैं। अगर वो सब नहीं हो रहा है और केवल उसको उसको जंप करके तीसरे वन टू थ्री यानी यम नियम और आसन छोड़ के, ये आसन भी कर लिया लेकिन यम नियम छोड़ दिया, सीधे प्राणायाम पे आ गए, तो नाड़ियों की शुद्धि नहीं होगी और उससे जो होगा और भी खतरा बढ़ जाएगा कि वो व्यक्ति जो करने वाला होगा वो माया के और बंधन में जकड़ जाएगा। इसके लिए और डिटेल में अगर आपको जाना हो तो मेरे और वीडियोस को देखिएगा, जिसमें पाश बंधन और पाश बंधन मुक्ति वैदिक साधना के बारे में जो देखिएगा, आपको साधना पक्ष में भी मिलेंगे कि किस प्रकार से अगर कोई गलत काम करता है, यानी कि जो कर्म फल के सिद्धांत जो कि एक प्रकृति का मूल सिद्धांत है, उसके विपरीत अगर जाने की कोशिश करता है तो उसको सारे देवी देवता उसको पाश में बांध देते हैं। ये देवी देवताओं का मेन कार्य है। उनको केवल ये नहीं कि आशीर्वाद देते रहो और लोगों के काम बनाते रहो, ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता होता अभी तक तो पूरी सृष्टि जो स्वर्ग बन गई होती। लेकिन उनका मूल कार्य यह है कि वो धर्म के सिद्धांतों की रक्षा करना, ये देवी देवताओं का कार्य है। तो वो जो है पाश में बांध देते हैं। वरुण देवता का एक वीडियो देख लीजिएगा मेरा। तो अब इन सबों से क्या समझ में आता है कि यदि यम और नियम पक्के नहीं है तो क्या होगा, सबसे पहले तो देवी देवता बंधन बांध देंगे। तो उससे सीधा सीधा पहला तो ये हो जाएगा कि कोई भी क्रिया कर लो आध्यात्मिक, आप योग की जो प्राणायाम क्रियाएं सोच रहे हैं, इसके अलावा और भी कोई भी कर लो, तंत्र कर लो और वैदिक मंत्र भी कर लो, यज्ञ भी कर लो, कुछ भी लाभ होने वाला नहीं है। अगर वो कार्य ठीक नहीं है, मतलब कर्म ठीक नहीं है, तो व्यक्ति बंधन में चला जाता है। उसके फिर उसको पहले बंधन मुक्ति करनी पड़ती है साधनाओं के लिए। उसके लिए जो मैंने मेरे वीडियोज़ हैं उनको देखिएगा, पाश बंधन मुक्ति वैदिक साधनाएं हैं उनके बारे में बताया मैंने। वो मुक्ति करके ही तब साधनाओं में आगे भी सफलता मिलती है। और अगर जिद करी जाए कि नहीं हम गलत काम भी करेंगे और साथ में हम जो है प्राणायाम भी करेंगे और हम जो है और भी जो भी हमको विधियाँ आती हैं वो भी करेंगे, मंदिर में भी जाएंगे, तीर्थों में भी जाएंगे, तीर्थों के बारे में भी सीरीज़ देख लीजिएगा मेरी, तीर्थाटन में सावधानियाँ, उसमें मैंने जो भी वीडियोस डाले हैं, पांच शायद डाले हैं, मुझे याद नहीं आ रहा, उन पांचों में देखिएगा कि जो जो अनजाने में किए गए पाप होते हैं उनका निवारण तो वहाँ होता है, लेकिन जानबूझकर किए गए पापों का निवारण वहाँ पे तीर्थों में नहीं होता, वहाँ पे बैठ कर साधना करनी पड़ती है। और एक वीडियो में बताया है कि किसी भी कुछ ऐसे भी पाप होते हैं कि वहाँ पे तीर्थ में भी जाओ, साधना भी कर लो, तब भी नहीं कटते हैं वो। और इसके अलावा एक वीडियो में ये अलग से बताया है कि तीर्थ में रह के अगर पाप कर दिए जाएँ तो तो अमिट प्रभाव हो जाता है, तो तो वो आसानी से नहीं कटते। कैसे कटेंगे उसके उपाय हैं, तो वो मैंने उस वीडियो में बताए, तो उनको ज़रूर देख लीजिएगा। तो यह है कि अगर यम और नियम पक्के नहीं है तो प्राणायाम में सफलता नहीं मिलेगी। एक तो ये एक बात है, इसको केवल आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज मान लें और कुछ नहीं रहेगा। क्योंकि अगर प्राणायाम यम नियम सही है, प्राणायाम सही आसन से है, सही चहल करे गए हैं और प्राणायाम ठीक से हो रहा है, तो आप समझ लीजिए कि वो सीधा सीधा व्यक्ति जो है वो अगली स्टेज में पहुंच जाएगा, वो ध्यान धारणा और समाधि की तरफ पहुंच जाएगा वो। तो क्या होता है कि यदि इस चीज़ को गलत हो रहा होगा, यम नियम नहीं हो रहे होंगे, प्राणायाम ठीक से नहीं हो, हो रहा होगा, तो समाधि की स्टेज में कोई व्यक्ति नहीं पहुंच पाएगा। समाधि तो बहुत बड़ी बात हो गई, वो संसार में रह के और संसार के बंधनों में जकड़ता चला जाएगा, माया के बंधन में जकड़ता चला जाएगा, उल्टा होने लग जाएगा। अब दूसरी पॉइंट और <clears throat> इसका जो है समझना चाहिए कि ये प्राणायाम के बारे में कि जो है ये कहीं भी बैठ जाओ, मतलब एक जैसे कहते हैं ना कहीं बैठ जाओ प्राणायाम कर लो, प्राणायाम मतलब एक ये एक मोटी मोटी धारणा बन गई कि बस श्वास प्रश्वास अपनी उसको करो, बस ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करते रहो, चाहे ब्रीदिंग के हिसाब से ध्यान करो या कुछ भी करो, कहीं भी बैठ जाओ, ये बात भी सही नहीं है। साधना के लिए जितने भी आप, जितने भी आप तंत्रशास्त्र का भी अध्ययन करेंगे या वेदों का भी अध्ययन करेंगे, उसमें सब ये होता है कि अपने आसन पर बैठ के प्रॉपर तरीके से साधनाएं होनी चाहिए, स्वेच्छाचारी तरीके से साधनाएं नहीं होनी चाहिए। उसके भी बहुत गूढ़ कारण होते हैं। पहले तो क्या होता है कि मैं जो एक मैं आपको जो बता रहा हूँ कि वो अथर्ववेद में ये आपको मिलेगा चैप्टर नंबर इलेवन में, छठे नंबर का सूक्त है, इसका नाम है प्राण सूक्त। उसको आप देखिएगा, उसको आपको समझ में आएगा कि प्राण कितना, जो वेदों में बात कही है, वेद संहिता में कही गई है, अथर्ववेद संहिता में, कि ये प्राण को कितना विराट रूप में जो है ऋषियों ने देखा है।
इसके जो ऋषि हैं, इस सूक्त के हैं, वो वैदर्भी भार्गव हैं और देवता हैं इसके प्राण। तो उसमें कितना जितने जो देवी देवता हैं वो भी वो भी इसकी साधना करते हैं। प्राणी जो है मृत्यु का कारण है और प्राणी रोग के कारण भी हैं। इनको अपनी शक्ति, इनकी उपासना परम आवश्यक ही है। और इसमें इसके अलावा और भी आपको जितने भी दीर्घायु सूक्त इत्यादि मिलेंगे उनके अंदर में भी प्राणों के बारे में बात करी गई है। लेकिन वो सब साधना का एक पार्ट है। यानी कि अगर वैदिक जीवन कैसे जिए ये वाला मेरा वीडियो आप देखिएगा तो उसमें आपको एक क्लियर पॉइंट समझ में आ जाएगा कि जो हमको जो वैदिक जीवन जीने के लिए कुछ नियम है उसके। उसमें होता है कि दैनिक वैदिक सूक्तों का पाठ करना पहला, फिर उसके बाद होता है यज्ञ करना, फिर उसके अंदर दान करना, फिर सत्य बोलना और सदाचार करना, ये पांच उसके अंग होते हैं। मतलब हर चीज़ की कोई एक कोई नियम में चल रही सारी सारी चीज़ें। केवल कोई नियम भंग करके कोई सोचे कि मैं केवल अपने श्वास प्रश्वास से ही सारा काम कर लूँगा और मैं कोई काम भी ठीक से नहीं करूँगा, ना यम का पालन करूँगा, ना नियम का पालन करूँगा, ना सत्य का पालन करूँगा, ना सदाचार का पालन करूँगा, मैं केवल अपनी एक्सरसाइज करूँगा, नहीं टेक्निकल आप कर रहे हैं बस काम, तो आध्यात्मिक क्षेत्र में तो विकास नहीं होता। आध्यात्मिक क्षेत्र के अलावा जो है विकास और कहीं हो जाए हो जाए, लेकिन आध्यात्मिक क्षेत्र में विकास नहीं होता, समाधि तक वो इस तरीके से नहीं जाया जा सकता। दूसरा एक और आपको मैं मेन पॉइंट बताना चाह रहा हूँ, और उसके अंदर में इसमें बहुत सारी लिमिटेशंस भी हैं। अगर हम वैदिक प्राण, जिसको कहते हैं कि प्राण की पूजा करी जाए, प्राण की साधना करी जाए और नॉर्मल श्वास प्रश्वास के हिसाब से करी जाए, दोनों में अंतर बता रहा हूँ। वेदों में क्या है कि आपका जो प्राण सूक्त है, ये जो मैंने बताया अथर्ववेद संहिता में चैप्टर नंबर इलेवन में छठा वाला है, प्राण सूक्त है, जिसके ऋषि वैदर्भी भार्गव हैं, उसका आप नित्य पाठ करें। और जो भी मैंने अंग बताया आपको वैदिक जीवन कैसे जिए वाले में, उसको दिमाग में रखें, उसको भी करते रहें, वीडियोस मेरे देख लीजिएगा। तो प्राण शक्ति बहुत प्रबल होगी, शीघ्र प्रबल, प्रबल होगी, कोई भी उसके अंदर न्यूनता नहीं रह जाएगी, क्योंकि सत्य सदाचार भी हो रहा है। ये दोनों का मैं आपको कंपैरिजन बता रहा हूँ आपको कि सत्य सदाचार देखिए वहाँ यम और नियम में भी आ रहा था पतंजलि के अष्टांग योग में, और यहाँ पे भी ये चीज़ आ रही है वैदिक जीवन कैसे जिए में। तो ये अगर होगा और इसका होगा वैदिक सूक्त, चूँकि ये होते हैं जो कि ये दिव्य ज्ञान के रूप में है, इसके बारे में भी मैंने जो वीडियो बनाया है वैदिक वेद और गुरु 29 नंबर का, उसको देखिएगा, ये गुरु के रूप में है, इसमें कोई भी कमी नहीं है, हंड्रेड परसेंट प्योर दिव्य ज्ञान है, क्योंकि सीधे भगवान तक पहुंचा देता है। तो श्वास प्रश्वास की लिमिटेशन यह है कि आप बीमारी के समय नहीं कर सकते हैं, या सांस में कोई प्रॉब्लम हो किसी को उसमें आप नहीं कर सकते हैं, पॉल्यूशन होगा बहुत किसी जगह में तो वहाँ पे भी दिक्कत होगी करने में।
और इसके अलावा कहीं भी बैठ के अगर करने के प्रयास किया जाएगा, उसमें एक और सूक्ष्म बात आती है जो कि लोगों को नहीं पता है। साधक लोग जो होते हैं, अच्छे मतलब एक कैटेगरी के जो हो गए, एक अच्छी ऊंचाई पे पहुँचे, वो इस बात को समझते हैं। और वो किसी मैंने वीडियो में बताई भी है कि जितनी भी ये इनविजिबल वर्ल्ड में जितनी शक्तियाँ होती हैं, अदर शक्तियाँ, भूत, प्रेत, पिशाच, राक्षस इत्यादि सारी की सारी, ये भक्षण करती प्राण शक्ति का। तो क्या होता है, इनको प्राण चाहिए होते हैं, तो इसीलिए किसी भी मनुष्य को पकड़ने की कोशिश करते हैं और पकड़ने की कोशिश इसलिए करते हैं, उसी को पकड़ पाते हैं जिसके कर्म खराब होते चले जाते हैं और क्रिटिकल लेवल से डाउन हो जाते हैं। जैसे ही उसके पुण्य क्षीण हो जाते हैं तो उसको पकड़ लेते हैं, उसके पूरा प्राण शक्ति का भक्षण करते हैं उसका। ये इनकी खास बात होती है। इसीलिए वो व्यक्ति जिसको प्रेत बाधा यदि हो जाए या और किसी तरीके से इस तरीके की परेशानी आ जाए तो वो शरीर से वो कमज़ोर होता चला जाता है। आप ऐसे में मान लीजिए कोई श्वास प्रश्वास की साधना की क्रिया कर रहा हो, प्राण शक्ति बढ़ाने के लिए अगर वो कोशिश कर रहा हो, और मान लीजिए उसकी किसी वजह से थोड़ी सी बढ़ भी जाए, तो ये उनके लिए फ़ायदा रहता है, जितने भी इनविजिबल वर्ल्ड होता है वो। तो इसलिए ये समझना चाहिए कि अगर हम रैंडमली यानी कि बिना किसी विचार के कहीं भी बैठ के और इस तरीके की साधनाएं करें विदाउट एनी सिक्योरिटी यानी सुरक्षा सूक्त के, तो एक इस तरीके की जो इनविजिबल वर्ल्ड होता है उन उनसे उनको अट्रैक्ट करने का खतरा बढ़ जाता है। इसलिए एक साधना का करनी भी है, श्वास प्रश्वास के हिसाब से अपनी ब्रीदिंग एक्सरसाइज करनी है, तो सबसे पहले सुरक्षा सूक्त पढ़ लेना चाहिए। तो मेरा एक वीडियो है जिसमें कि सुरक्षा सूक्त मैंने बताया है, वो साधना पक्ष भाग चार में है, सेवेंटी एट नंबर का है, वैदिक सुरक्षा सूक्त। इसको पढ़ने के बाद में ही ये एक्सरसाइज करनी चाहिए, अगर ब्रीदिंग एक्सरसाइज करने का ही मन है तो। और साथ साथ सत्य और सदाचार यानी यम और नियम की जितनी बातें मैंने बताई उतना का पालन जरूर करना पड़ेगा, नहीं तो दो पॉइंट हो जाएंगे। जब माया के बंधन में और फंस जाता है, माया के बंधन में और फंसेगा कैसे भी, क्योंकि सदाचार हो नहीं रहा, प्राण शक्ति को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, इनविजिबल वर्ल्ड उसके ऊपर अट्रैक्ट होगा, और जो इनविजिबल वर्ल्ड है यानी कि अदृश्य दुनिया है, वो तो पूरी पूरी जो होती है वो, वो नीचे गिराने के लिए व्यक्ति को लगी रहती है वो, तो वो माया की तरफ और धकेलेगी वो, और वो व्यक्ति माया की तरफ खिसकता चला जाएगा। यानी कि जब लक्ष्य था ऊपर जाने का समाधि का, उसके बजाय वो माया के जोन में और धंसता चला जाएगा। दोनों बातें मैंने बताई। तो उसमें सुरक्षित रास्ता क्या है? सुरक्षित रास्ता यही है कि जो मैंने आपको बताया कि कि ये जो वेद में ये जो दिया हुआ अथर्ववेद संहिता में प्राण सूक्त, उसका पाठ डेली करें, सत्य और सदाचार का पालन करें अपना। अगर इतना भी हो रहा है तो प्राण शक्ति प्रबल होने लगेगी। बाकी जो मेरे वीडियोस हैं, दी, दी अपने आयु के लिए जो एक वीडियो है, रोग निवारक है, उसके लिए जो साधना है के जो वीडियोस हैं उनको देखिएगा। ये सब अगर हो रही हैं तो इन सबों में प्राण शक्ति का उपयोग किया गया वैदिक विधि से।
तो क्या होगा, वैदिक विधि से क्या है कि आप केवल प्राणायाम के द्वारा स्वयं में अपने आप को एक जो भी आप कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं ये नहीं पता। तो सही गुरु सही और शिष्य दोनों का कॉम्बिनेशन रेयर होता है, और अगर कोई भी गलती हो गई तो वो पूरा प्रभाव ही नहीं मिलेगा। तो इसलिए जो है अगर वैदिक सूक्त या प्राण सूक्त का ये पाठ किया जाए तो इसमें कोई गलती रही, गंजी गलती कोई गुंजाइश ही नहीं है इसमें। और सत्य सदाचार का पालन हो रहा है तो ये तो प्राण शक्ति बहुत तेज़ गति से बलवान बलशाली करेगा और इसमें कोई भी एस्पेक्ट प्राण का बचेगा नहीं। प्राण में बहुत सारी शक्तियाँ हैं, दैवी शक्तियाँ बहुत सारी हैं, उनको अभी हम नहीं समझ सकते। उनके बारे में मैंने एक वीडियो जो बनाया हुआ है, वीडियो नंबर 112, प्राण वन, प्राण शक्ति अथर्ववेद संहिता, वो आप उसको देखिएगा, समझ में आएगा। लेकिन प्राण वन ये भी एक नंबर एक ही अभी अब और बनाने हैं इसमें मुझे वीडियोज़ कि प्राण शक्ति का कितना विराट रूप है। केवल उसको ब्रीदिंग एक्सरसाइज से समझना नहीं चाहिए उसको। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।